Good morning children, welcome to Vandana ma'am class. आज मैं आप सभी बच्चों को व्यंजन सिखाऊंगी। मेरी पिछली वीडियो में मेरे सभी बच्चों ने स्वर सीखा था और आई होप सभी बच्चों को स्वर अच्छे से आ गया होगा, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया हमें स्वर किए हुए। तो आज हम सीखेंगे व्यंजन, व्यंजन की ध्वनि सीखेंगे, साउंड सीखेंगे और व्यंजन को कैसे लिखते हैं। तो सभी बच्चे व्यंजन लिखने को तैयार हो जाइए और हम स्टार्ट करते हैं व्यंजन। आज हम सीखेंगे व्यंजन। व्यंजन में कोई भी शब्द ऐसा नहीं होता जिसके पीछे स्वर नहीं लिखता। मैंने एक व्यंजन लिखा है क। क का मतलब क से कबूतर। क से कबूतर सभी बच्चे जल्दी से कैच कर लेंगे क्योंकि हमारी भाषा हिंदी है। पर जब हम इसी वर्ड को लिखते हैं हिंदी में या इंग्लिश में, तब हमें बहुत मुश्किल होती है। इसीलिए मैंने कुछ अलग तरीके से व्यंजन लिखे हैं जो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को मैं अभी बताऊंगी। क, के अ ए, क। इसमें अ का साउंड आया ना, तो ये क से क्या साउंड निकला बच्चों? क, अ का साउंड, क। तो आप कैसे सीखेंगे इसको? क से कबूतर तो सभी बच्चे कर लेंगे, क से कौआ, क से काला, पर इसका साउंड आप साथ के साथ बोलेंगे क अ क। नेक्स्ट है, सबसे पहले हम टू लिखेंगे। मेरे पास फाइव लाइन बुक्स कॉपी नहीं है, इसीलिए मैं three lines four lines copy पर कर रही हूँ। अगर किसी बच्चे के पास फाइव लाइन कॉपी है तो वो इन वर्ड को ओनली ऑन ब्लू लाइन पर लिखेगा, रेड पेन को रेड लाइन को टच नहीं करेगा। लॉकडाउन के कारण मेरे पास नोटबुक नहीं है, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर वर्ड करना सिखा रही हूँ। सबसे पहले हमने टू बनाया। सभी बच्चों को हमारी प्रीवियस क्लास में टू बनाना आता है। Next one small curve, middle में स्मॉल कर्व, ख, ख, के एच ए, ख। क्या साउंड आया? ख। ख से खरगोश, ऐसे नहीं बोलेंगे ख से खरगोश, ख, ख से खरगोश। क, क से कबूतर। आपका साउंड जरूर निकलना चाहिए। विदाउट साउंड हमें आगे राइट करने में बहुत प्रॉब्लम होगी और हम अक्षरों की भी पहचान नहीं कर पाएंगे। Next standing line, small curve, standing line. ग, जी ए, ग, ग से गमला, ग। नेक्स्ट ये क्या बन गया? उल्टा थ्री। आता है ना सभी बच्चों को बनाना? उल्टा थ्री एंड स्टैंडिंग लाइन। ग। अधिकतर बच्चे बनाते वक्त यही मिस्टेक करते हैं कि इन दोनों को अटैच कर देते हैं, पर हमें थोड़ा सा इसे दूरी पर रखना है। ग। जी एच ग। ग से बताओ, घोड़ा। घ निकलना है ना, एच ए ह ह का साउंड, घ, ह। अगर आप ग को हटा के बोल, हटा के एक बार इस साउंड को पकड़ते हैं तो एच ए ह, घोड़ा। यहाँ पर भी एच ए का साउंड निकल रहा है, ह, खरगोश। तो ये साउंड आपने ज़रूर पकड़ने हैं। अगर आप अभी से ही, शुरू से ही साउंड को कैच करना सीख जाते हैं तो अगली क्लासेस में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद है क, ख, ग, घ एंड ड। ड। अब हम हिंदी में तो इसको ड बोल रहे हैं, पर इसका साउंड निकलता है न, एन ए न। इसको आप एन जी न भी बोल सकते हो। नेक्स्ट है च। Small standing sleeping line, curve and standing line. च, सी अ, आप हिंदी में तो आपके मुंह से निकलेगा क, पर इसका साउंड होता है बेटा, ये सी होता है ना, ए के साथ अटैच होके च बन जाता है, च, च। नेक्स्ट है स्टैंडिंग लाइन, सी एच अ, ह का फिर साउंड निकला। अब ये जो था सी, जिसको हम क बोलते हैं, वो हिंदी व्यंजन में च का मीन ले रहा है, तो च और ह क्या बन गया? छ। क्या बन गया? छ। Next sleeping line, curve line, J A ज, जे ए ज, ज से जग, छ छाता, च चरखा, च चम्मच, छ छलनी, ज जहाज। आगे है झ। ई से इमली आती है ना सबको बनानी, तो ये क्या बन गया? झ। जे एच झ, झ से झंडा, झ से बताओ कुछ आप भी बताओ, झरोका। नेक्स्ट सेम है, देखिए च छ ज झ अण, जिसको हम दोबारा आगे न बोल सकते हैं, न। नेक्स्ट है Standing line car. T A ट ट ट से टमाटर। Standing line and circle. T H A ठ। एच ए की क्या साउंड निकल रही है? ह। टी एच ए ठ। डी ए ड। डी एच ए ढ। और नेक्स्ट अणा, जिसकी साउंड भी एन ए निकलेगी, अणा। तो बच्चों ये आपको व्यंजन करवाए हैं, एक बार दोबारा रिपीट करते हैं। क क से कबूतर, क। ख, ह की साउंड आ रही है बच्चे, ख ख से खरगोश खरगोश, खरबूजा। ग, जी ए ग ग से गमला। जी एच ए घ घ से घ से घोड़ा। ड, एन ए न न भी बोलेंगे जिसे। सी क क्या बन जाएगा यहाँ पर? च च च से चम्मच। सी एच ह की फिर साउंड आ रही है छ, छाता। आ भी आ रहा है मिक्स, कोई भी व्यंजन स्वर के बिना बोला ही नहीं जा रहा, आप देख रहे हो ना। छाता, जे ए जग, जे एच ए झ, झंडा, अण खाली। ट टी ए ट, टमाटर। टी एच ए ठ, ठटेरा। डी ए ड ड से डमरू। डी एच ए ढ ढ से ढक्कन। अणा, न, एन ए अणा। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे बच्चे साउंड के ज़रिए सीखेंगे, क्योंकि साउंड के ज़रिए आप जितनी जल्दी सीखोगे बच्चों, आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम भी नहीं होगी, हिंदी में प्रॉब्लम नहीं होगी। और मैं बार बार हमेशा अपने बच्चों को कहती हूँ, कुछ भी करने से पहले अपनी रिवीजन रखें। रिवीजन में अपना same standing line, sleeping line, curve line, slanting line, सबसे पहले इनकी पहचान होनी चाहिए। अगर आपको इनकी अच्छे से पहचान हो जाएगी, कोई भी अक्षर की बनावट, चाहे वो हिंदी हो, मैथ हो, इंग्लिश हो, आपको करने की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बार बार इस लॉकडाउन में आप बार बार इनकी प्रैक्टिस कीजिए। आप बार बार सबसे पहले इन्हें रिवाइज़ कीजिए। जब ये आपको रिवाइज़ हो जाएँगे तो ये अपने आप आपको रिवाइज़ हो जाएँगे। ओके, आज के लिए धन्यवाद। सभी बच्चे अच्छे से करेंगे और मुझे अपनी पिक सेंड करेंगे।